नमस्कार आप सभी को, मैं गौरव शर्मा और आप लोग देख रहे हो advise&education. अभी हाल ही में हुड्डा साहब यानी कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जो कि हरियाणा के भूतपूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उन्होंने बयान दिया कि हम HKRN हरियाणा कौशल रोजगार निगम को बिल्कुल खत्म कर देंगे। तो पत्रकार ने एक काउंटर क्वेश्चन किया कि सर आप HKRN को खत्म कर दोगे, जो उसमें लाखों कर्मचारी काम कर रहे हैं उनका क्या होगा? तो उन्होंने कहा कि ये जो कर्मचारी काम कर रहे हैं अगर ये योग्यता रखते हैं तो इनको दूसरी जॉब मिल जाएगी। तो मैं यही ये कहना चाहूँगा कि क्या आप लोग इस हरियाणा को बेरोजगारी की गर्त से बाहर नहीं निकालना चाहते? आप लोगों से एक निवेदन है, वैसे ही हरियाणा में बेरोजगारी पहले नंबर पे है, कम से कम आप लोग ऐसे बयानों को देकर इस बेरोजगारी को तो ना बढ़ाएं। आप लोगों को तो ये कहना चाहिए था कि हम HKRN कर्मचारियों को पक्का कर देंगे, बिल्कुल परमानेंट। लेकिन यहाँ बीजेपी सरकार थोड़ा सा फायदा उठाती नजर आती है। बीजेपी ने यह कहा है कि हम लोग HKRN कर्मचारियों या ग्रुप डी या ग्रुप सी में जो लगे हुए हैं उनको हम अट्ठावन साल की गारंटी देते हैं, अब वो लोग अट्ठावन साल तक जॉब कर पाएंगे और ठेकेदारी प्रथा खत्म कर दी जाएगी। आप लोग इस बारे में क्या सोचते हो, क्या HKRN को खत्म कर दिया जाए? तो जरूर आप मुझे कमेंट में बताएं। मेरे हिसाब से HKRN को खत्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस HKRN के थ्रू बहुत सारे लोगों के घर चल रहे हैं। अगर HKRN को खत्म करते हैं तो जो इतने लाखों कर्मचारी HKRN में जॉब कर रहे हैं उनके परिवारों का क्या होगा और उनका क्या होगा। तो मैं आप सभी से एक निवेदन करना चाहूंगा कि आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताएं कि आप लोग इस HKRN की जॉब के बारे में क्या सोचते हो, क्या इसे खत्म कर देना चाहिए या इसे ऐसे ही कंटिन्यू रहने देना चाहिए? क्योंकि जितनी भी भर्तियां हरियाणा सरकार द्वारा निकाली गई हैं पिछले नौ साढ़े नौ सालों में, तो इन सब भर्तियों पर किसी ना किसी भर्ती पर किसी ना किसी कारण से केस डाल दिया गया, ये भर्ती पूरी नहीं हो पाई। इससे अलग अब सरकार के पास दूसरा ऑप्शन था HKRN हरियाणा कौशल रोजगार निगम। इसके माध्यम से सरकार उस बेरोजगारी को दूर करने का प्रयास कर रही थी और हुड्डा साहब ने ऐसा शर्मनाक बयान देकर बेरोजगारों की नींद को हराम कर दिया है। और जिन लोगों को ऑलरेडी अच्छी नींद आ रही थी, जो इस जॉब में लगे हुए थे, अब उनको भी शायद ही नींद आएगी। तो मैं बस आप सभी से यही चाहूंगा कि आप लोग इस HKRN की भर्ती या इस HKRN को खत्म करने के बारे में क्या सोचते हो। और, और मैं बस आपसे एक ही बात चाहूंगा कि आप लोग जो केंद्र सरकार से संबंधित भर्तियां हैं, उन भर्तियों के फॉर्म जरूर फिल करें। मैं चाहता हूं कि आप लोग केंद्र सरकार की भर्तियों को प्रायोरिटी ज़्यादा दें, उन भर्तियों के फॉर्म को ज़्यादा फिल करें, क्योंकि राज्य सरकार में क्या होता है, राज्य सरकार में जो पार्टियां होती है ना, वो एक दूसरे के लोगों को लगाकर उनको फिर बाद में हटा देती है। तो राज्य सरकार की जो जॉब होती है उसमें जॉब सिक्योरिटी नहीं होती। और मैं आप सभी से एक निवेदन करूंगा कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपके पास सरकारी योजना और सरकारी भर्तियों से संबंधित अपडेट आती रहे। और इस वीडियो को आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर जरूर शेयर करें। और एक निवेदन और करूंगा हाथ जोड़कर, प्लीज आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें। नमस्कार।